दोस्तों नमस्कार, स्वागत करता हूं आपका इस चैनल Technical Blog में। मिनिस्ट्री ऑफ होम की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी बीएसएफ की तरफ से, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की तरफ से निकाली गई है। यहाँ पर कुछ पोस्टें हैं, आप देखेंगे तो यहाँ पर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर यानी ASI, assistant sub inspector and constable store room in BSF air wing vacancy 2021। यहाँ पर ये पोस्टें जो निकाली गई हैं ये नॉन गजेटेड पोस्टें हैं। अभी बीएसएफ एसआई का नोटिफिकेशन भी I hope जल्द ही रिलीज होगा। मैंने आप लोगों से कहा था कोविड के कारण ये रिलीज हो सकता है, नहीं हो पाया, नहीं तो काफ़ी सारी वैकेंसी उसमें भी निकलने वाली थी। इसके पहले उन्होंने ट्रायल किया था। तो आइए इसके बारे में देखते हैं। अगर डिप्लोमा वाले हैं, आईटीआई वाले हैं तो यहाँ पर आपके लिए ये वैकेंसी निकाली गई है। तो चलिए बात करता हूँ इस पर। यहाँ पर जो पहली पोस्ट है वो असिस्टेंट एयरक्राफ्ट की है, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर यानी एएसआई की है। Rotary wing, fixed wing, A L A L H Dhruva. उसके बाद यहाँ पर देखेंगे मैकेनिकल एयर फ्रेम, उसके बाद electrical instrument, radio radar mechanical, electrical and instrument mechanical, radio radar, उसके बाद रेडियो। यहाँ पर जितनी भी वैकेंसी है सारी की सारी टेक्निकल की हैं। तो यहाँ जो सीटें आप देख सकते हैं अलग अलग, जनरल की छः है, टोटल पोस्टें नौ है। यहाँ पर वाटर मार्क था इसलिए मैंने हटा दिया इसको। और यहाँ पर आप देखेंगे तेरह पोस्टें हैं, छः पोस्ट है मैकेनिकल की, उसके बाद इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट की चार पोस्ट है, मैकेनिकल की सत्रह पोस्टें हैं। टोटल पोस्टें यहाँ पर देखेंगे तो फोर्टी नाइन पोस्टें यहाँ पर हैं इस वाले में, इस वाले में आप देखेंगे। और यहाँ पर देखेंगे तो ये पे मैट्रिक्स आप देखेंगे तो उनतीस हज़ार दो सौ और यहाँ पर बानवे हज़ार दो सौ यानी लेवल सेवन की ये वैकेंसी है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और उसके बाद यहाँ देखेंगे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी, यहाँ पर ये टोटल देखेंगे तो फोर्टी फाइव है, मैंने पहले इसे बता दिया आपको। असिस्टेंट रेडियो की मैकेनिक की, असिस्टेंट Radio Mechanic की आप देखेंगे तो यहाँ पर जो वैकेंसी है, यहाँ पर टोटल वैकेंसी आठ निकाली गई है। और यहाँ पर अलग अलग पोस्टों के लिए आप देख सकते हैं, रोटरी विंग के लिए यहाँ पर तीन पोस्टें हैं, फिक्स्ड विंग के लिए एक है, उसके बाद ए एल एच के लिए चार है। ये इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन है, डिटेल नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है, जल्द ही आ जाएगा, मैं आपको बताऊंगा। और जैसे ही आएगा मैं आपको कैसे क्या करना है सब कुछ बताऊंगा। ये शॉर्ट नोटिफिकेशन इसे ध्यान से देख लीजिए क्या क्या क्राइटेरिया इसमें है। ये जो वैकेंसी है ये भी लेवल सेवन की है, यहाँ पर आप देख लेवल थ्री की है सॉरी। और यहाँ पर देखेंगे तो सेवन सी पी सी है, उसके बाद इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये, उसके बाद उनहत्तर हज़ार सौ, वो भी लेवल ये देखेंगे तो आप ये लेवल फाइव की वैकेंसी थी, सॉरी यहाँ पे कुछ गलत मैंने आपको बता दिया, लेवल फाइव की वैकेंसी है। और यहाँ पर the application will be accepted online mode, यानी एप्लीकेशन ये ऑनलाइन होने वाला है। बीएसएफ पहली बार ऐसा कर रहा है कि ऑनलाइन, इसके पहले बीएसएफ एसआई का जो आप लोगों ने देखा था कि नोटिफिकेशन जो आउट हुआ था लगभग छब्बीस छब्बीस पोस्ट ऐसे कुछ था, वो ट्रायल था। तो यहाँ आप देखेंगे इन्होंने ऑनलाइन शुरू कर दिया, वो ट्रायल ही था, वो ट्रायल कर रहे थे कि ऑनलाइन हम कर सकते हैं कि नहीं। इसके पहले जो भी वैकेंसी बीएसएफ की आती थी वो सारी की सारी वैकेंसी ऑफलाइन आती थी, ऑनलाइन इसका कुछ भी नहीं होता था। एडमिट कार्ड ऑफलाइन से आया, ऑनलाइन आता था, बाकी सारी चीज़ें ये ऑफलाइन ही होती थी। यहाँ पर इन्होंने कहा है आपको क्या करना है, लास्ट डेट एक्सेप्टेंसेस यानी एक्सेप्ट होगा अब online application thirty days from the date of publication advertisement employment news. तीस दिन तक आपको अप्लाई करना है ऑनलाइन मोड में, बताया इन्होंने। आपको कोई भी दिक्कत लेना नहीं, अपने घर से अप्लाई करना है। उसके बाद crucial date determining the age limit shall be closing date for receipt application. तो यहाँ पर सारी चीज़ें आपको एज वगैरह हो जानी चाहिए। Vacancy are subject to change, increase या डिक्रीज बीएसएफ कर सकता है, ये उनकी मर्जी है, जैसा कि हर नोटिफिकेशन में रहता भी है। उसके बाद रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन एएसआई, इसके लिए जो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर है इसके लिए एसएससीएन क्वालिफिकेशन क्या है, आपके पास थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए इसी रिलेटेड ट्रेड में by the director general of civil aviation और group X diploma issued by the air force, यानी आपके पास ये थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए या तो फॉर ग्रुप एक्स का डिप्लोमा होना चाहिए। उसके बाद preferably two years relevant aviation experience complete of diploma course, यानी आपके पास दो साल का यहाँ पर इन्होंने एक्सपीरियंस मांग लिया है। थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए director general civil aviation tele communication में। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो ग्रुप एक्स यानी यहाँ पर भी आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए एयरफोर्स के द्वारा अगर आपके पास है तो। उसके बाद इन्होंने कहा perfectly two year experience in maintenance over hanging, यानी अगर आपके पास एक्सपीरियंस दो साल का नहीं है तो यहाँ अप्लाई नहीं कर सकते हैं। लेकिन आप इस नोटिफिकेशन को देख सकते हैं क्योंकि ये नोटिफिकेशन की तरह ही अगला नोटिफिकेशन आएगा बीएसएफ का, जो नेक्स्ट वैकेंसी आने वाली है एसआई की, जल्द ही आई होप आ जाएगी, क्योंकि ये मतलब प्रोसेस शुरू हो गया है, ऑनलाइन प्रोसेस ये करना चाहते थे और इसमें सक्सेस हो गए हैं क्योंकि ये एप्लीकेशन ऑनलाइन ही होगा। उसके बाद यहाँ पर कांस्टेबल स्टोर रूम की मैट्रिकुलेशन होने चाहिए साइंस स्ट्रीम के साथ। उसके बाद must have two year working experience in store, यानी दो साल का एक्सपीरियंस यहाँ भी इन्होंने मांगा हुआ है। वर्किंग नॉलेज कंप्यूटर और यहाँ पर कंप्यूटर का नॉलेज भी होना चाहिए। असिस्टेंट एयरक्राफ्ट के लिए not exceeding twenty eight years यानी अट्ठाईस साल होनी चाहिए। कांस्टेबल स्टोर रूम के लिए बीस से पच्चीस साल एज आपकी होनी चाहिए। Crucial date determine the age limit each case shall be closing difficult different category. तो यहाँ पर इन्होंने कहा है servants as per instruction order issued by, यानी कैंडिडेट आर एडवाइज टू, यानी आपको सलाह दी जाती है कि आप इस वेबसाइट पर जाकर विजिट करते रहें। जैसे ही अगर कोई नोटिफिकेशन आता है, इसका डिटेल नोटिफिकेशन जब भी आएगा मैं आपको तुरंत अपडेट कर दूंगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब बिल्कुल कर लीजिएगा, क्योंकि जल्द ही अब वैकेंसी जाना स्टार्ट हो गई है। बीएसएफ में वैकेंसी लगभग एटलीस्ट दो सालों से एसआई की नहीं आई है, तो उम्मीद है कि जल्द ही वैकेंसी आने वाली है। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Okay, thank you.